विज्ञापन यानी कि एडवर्टीजमेंट, उसको समझने के बारे में बात करेंगे, टू अंडरस्टैंड द एडवर्टीजमेंट। आप देखें हर जगह आपको विज्ञापन दिखेंगे, टेलीविजन पे दिखेंगे, रेडियो पे दिखेंगे, सड़कों पर होर्डिंग्स पे दिखेंगे, समाचार पत्रों में, पत्रिकाओं में, यहां तक कि आप देखिए टैक्सी, रिक्शा, इन सब में भी विज्ञापन देखेंगे। सिनेमा में भी आप विज्ञापन दिखेंगे जब फिल्म शुरू होती है, जब आपके इंटरवल होता है। और इंटरनेट की भी जो वेबसाइट है उसमें आपको दाएं हाथ पे या ऊपर या बीच में आपको विज्ञापन दिखेंगे। तो ये विज्ञापन हमें अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो विज्ञापनों को हम कैसे समझेंगे, इसके बारे में आज चर्चा करेंगे। आप देखें यहां पर विज्ञापन है, यहां विज्ञापन है, इधर भी कहीं विज्ञापन होगा, यहां तक कि लोग जो कपड़े पहने उसमें भी विज्ञापन है। तो विज्ञापन जो है हमारा ध्यान किस तरीके से खींचते हैं कि अलग-अलग उत्पाद है उनकी तरफ या प्रोडक्ट है उनकी तरफ हमारा ध्यान खींचते हैं, करते हैं। और विज्ञापन किसी चीज के बारे में बताते हैं कि देखिए ये साहब हम ये बेचना चाहते हैं और इसका वो वर्णन करते हैं, जिससे हमको खरीदने में रुचि होती है। अगर आप इन दोनों विज्ञापनों को देखें बहुत ध्यान से तो आप देख पाएंगे कि यहां पर इन्होंने बताया है when guest come home give them the best. तो टॉप टेस्ट दाल, तो दाल का ये विज्ञापन है कि जब आपके घर में कोई आए तो उसको सबसे बेहतरीन तरीके की आप दाल दीजिए। यहां पर है कि माँ बाप, माँ और बच्चे की एक तस्वीर है, अपने बच्चे को थोड़ा सा मतलब एक मार्मिक दृश्य है ये, और इसमें आप ये बताना चाह रहे हैं एक्सप्रेस योर लव अफ्रेश। तो क्या चीज आप बेचना चाह रहे हैं देखिएगा कि ये एक साबुन है, यहां पर टॉप टेस्ट दाल है, दाल यानी कि जो लेंटिल्स होते हैं। तो विज्ञापन में क्या बेचा जा रहा है, यहां दाल बेची जा रही है, यहां पर साबुन बेचा जा रहा है। वर्णन किस तरीके से कर रहे हैं, ये हम घरेलू घरेलू जो एक एनवायरनमेंट क्रिएट करके इसको बेचा जा रहा है। वर्णन में क्या बताने की कोशिश की है कि अतिथियों को जो भी आए उनको आप परोसिए इसको। यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर माँ अपने बच्चे की केयर करती है या पेरेंट्स अपने बच्चे की केयर करते हैं तो इसका मतलब है उनको ये वाला साबुन यूज करना चाहिए। चित्र क्या संप्रेषित कर रहा है, यहाँ तो माँ का प्यार है, यहाँ पर अतिथि देवो भव का एक मैसेज हमें मिल रहा है। इसके अलावा विज्ञापन देखने के बाद क्या आप यह उत्पाद खरीदना चाहेंगे? बिल्कुल खरीदना चाहेंगे। इसका कारण यह है कि अगर हमें अच्छी दाल चाहिए तो हम यहाँ से ये वाली दाल ले लेंगे। अगर हम, हमें ये साबुन हम एक बार देखेंगे, अगर अच्छा लगता है तो उसको यूज करेंगे बच्चे के लिए।
तो ब्रांड ब्रांड के नाम और ब्रांड के मूल्यों का निर्माण। तो ब्रांड शब्द क्या होता है? विज्ञापन ब्रांड निर्मित करने के बारे में ही है, किसी का ब्रांड निर्माण करना। अगर बिल्कुल इनिशियल स्टेट की बात करें, प्रारंभिक स्तर की बात करें, तो ब्रांडिंग का मतलब होता है किसी उत्पाद पर किसी विशेष नाम या चिन्ह की मुहर लगाना। यानी अगर आपने देखा होगा कि नाइकी एक ब्रांड है तो उसमें टिक, बस एक टिक का साइन होता है। तो एक बाजार को, बाजार में या ये कहिए कि जो उत्पाद है उसको बाजार में प्रचलित अन्य उत्पादों से अलग दिखाना या भिन्न दिखाना और ज्यादा सुपीरियर दिखाना उसके लिए किया जाता है। तो ये विज्ञान, ये जो विज्ञापन है इनको दोबारा देखिए, आप समझ पाएंगे कि विचार आपका किस तरीके से इन एडवर्टीजमेंट से चेंज होता है। इन्होंने क्या नाम दिए हैं निर्माताओं ने, इनके विशिष्ट नाम क्या है। तो जो दालें हैं, दलहन है, यानी कि लेंटल्स जो है, वो बाजार में आपको खुले रूप में मिलते हैं। अलग अलग दाल के नाम हम जानते हैं, जैसे मसूर की दाल, उड़द की दाल, चने की दाल। अब ये नाम ब्रांड नहीं है, लेकिन जब कोई कंपनी मसूर की दाल लेकर एक पैकेट में बंद करती है तो उसी दाल को एक विशिष्ट नाम वो देती है, दान देना पड़ता है। इसकी आवश्यकता क्यों है? जिससे कि हम विशिष्ट पैकेट वाली जो दाल है, बाजार में बिकने वाली खुली दाल के बीच हम भ्रमित ना हो जाएं। इसलिए कंपनी वाले यह सुनिश्चित करते हैं कि जैसे आपने देखा ये दाल का नाम था टॉप टेस्ट दाल, इस तरह उत्पादों को नाम देना ही हम ब्रांडिंग कहते हैं, इसी को ब्रांडिंग कहलाता है। तो आप जब दुकान पे जाएंगे तो आप बोलेंगे जरा टॉप टेस्ट दाल देना मुझे, तो वो समझ जाएगी आपको क्या चाहिए। अब देखिए ब्रांडिंग या दागना, ये पशुपालन की जरूरत से आया है ये शब्द ब्रांडिंग। अलग अलग मालिकों के पशु चरागाहों में एक साथ चरा करते थे। अब कौन से पशु किसके हैं, इसमें समस्या पैदा होती थी। तो मालिकों ने इस दिक्कत का हल इस तरीके से निकाला कि वे गर्म लोहे की मदद से अपने पशुओं पर अपना खास चिन्ह दागने लगे और इसी को ब्रांडिंग कहा गया। अब साबुन की बात अगर करें, जो हमने चित्र देखा, तो आज बाजार में बहुत सारे साबुन हैं, अलग अलग तरह के साबुन है, अलग अलग कंपनी ऐसे बनाती है। तो बाजार में अनेक प्रकार के साबुन उपलब्ध होने के कारण कंपनी को अपने साबुन को एक स्पेशल नाम, अलग एक उस, उन सबसे अलग दिखने के लिए इसको एक अलग नाम देना पड़ता है। तो उससे ऐसा करके वे एक और ब्रांड का साबुन आपके लिए उपलब्ध करा देते हैं।
तो जो केवल उत्पाद का नाम है या ये कहिए कि उत्पाद का नाम हमें उसे खरीदने को प्रेरित नहीं करता, केवल यही कारण नहीं है। साबुन और दाल के निर्माताओं को हमें आश्वस्त करना होगा कि उनका साबुन और दाल बाजार में जो अन्य साबुन और दाल हैं उससे बेहतर है। यहीं पर एडवर्टीजमेंट की जरूरत पड़ती है। तो हमें विज्ञापित जो उत्पाद है, एडवर्टाइज्ड प्रोडक्ट है, उसके प्रति आश्वस्त करने के लिए, उसे खरीदने के लिए, प्रेरित करने के लिए विज्ञापन की भूमिका निर्णायक होती है। तो किसी ब्रांड को भी विकसित करने का काम उत्पादन या उत्पादक या उत्पाद को नाम देने पर समाप्त नहीं हो जाता। जैसे आपने कहा टॉप टेस्ट दाल, ये बिकना शुरू हो गई। एक अन्य कंपनी बाजार में पैकेट बंद दालों को बेस्ट टेस्ट दाल के नाम से बेचने का निर्णय ले लेती है। ठीक, टॉप टेस्ट दाल हो गया, आपने एक दूसरी कंपनी आ गई, उसने कहा बेस्ट टेस्ट दाल। अब इस प्रकार से अब बाजार में दो प्रकार की ब्रांड हो गई, दालें दो प्रकार के ब्रांड की आ गई, और दोनों दोनों कंपनियों की जबरदस्त इच्छा होती है कि जो कंज्यूमर हैं, जो लोग हैं, वो उनकी दाल खरीदे। तो ऐसे में उपभोक्ता यानी कंज्यूमर भ्रमित हो जाता है। देखिए, एक था टॉप टेस्ट दाल जिसका आपने देखा, और ये है आपका बेस्ट टेस्ट दाल। तो भ्रमित कैसे होता है? क्योंकि वे टॉप टेस्ट दाल और बेस्ट टेस्ट दाल, ये नाम इतने एक जैसे हैं जिस जिसका अंतर इजीली पता नहीं चल पाता। तो निर्माता द्वारा ग्राहक को विशिष्ट ब्रांड की दाल खरीदने के लिए प्रेरित करने के लिए कारण बताना होता है। केवल दाल के का नाम देना बिक्री में सहायक नहीं होता। इसलिए जो एडवर्टाइजर है, विज्ञापन दाता है, अपने ब्रांड की वस्तुओं की विशेषता या वो सुपीरियर है, अच्छे है, उसका दावा करता है। तो इस तरह से वो अपने उत्पाद को जो बाकी अवेलेबल उत्पाद है उससे अलग दिखाने की चेष्टा करता है। तो कैसे अंतर होता है इसको समझिएगा। पहले मैं आपको ये दिखा दूं कि उत्पादों के निर्माता ये सुनिश्चित करने के लिए करोड़ों रुपए खर्च करते हैं कि हम जहां भी जाएं उनका विज्ञापन देखते रहें। देखें तो आप देखें कि जहां हम रोड पे चल रहे हैं तब भी है, हाईवे पे चलेंगे तब भी आपको ये चीजें दिखाई देंगी, किसी अपने घर पे है तो उसके सामने भी होर्डिंग, चौराहे पे होर्डिंग दिखाई देगी आपको। तो जो अभी विज्ञापन की मैंने बात की, दोनों दाल वाले अलग अलग प्रकार की बातें कर रहे हैं। टॉप टेस्ट दाल ने कहा कि जो अतिथि आएगा, अतिथि सत्कार की हमारी जो सामाजिक परंपरा है उसका सहारा इन्होंने लिया। लेकिन जो बेस्ट टेस्ट दाल है उसमें बच्चों को दिखाया गया कि बच्चों के स्वास्थ्य का ख्याल रखने और उनको अच्छी चीजें खिलाने की जो हमारी चिंता है उसको इन्होंने एक तरीके से उभारा। तो अतिथियों का सत्कार करना और बच्चों को पोषण युक्त आहार देना, जो ये मूल्य है, उनका उपयोग ब्रांड का मूल्य बढ़ाने के लिए किया जाता है या किया गया है। तो ब्रांड मूल्य को हम तक पहुंचाने के लिए दृश्यों, शब्दों और इसके द्वारा हमारे मन में जो अच्छी लगने वाली छवियां हैं वो निर्मित होती है। जैसे अगर आप देखें कि अगर आप सीमेंट बेच रहे हैं और वो सीमेंट जो है एक आर्मी वाला आदमी का ड्रेस में कोई बेच रहा है, बता रहा है आपको, तो आर्मी के प्रति या डिफेंस के प्रति आपके दिल में हमेशा इज्जत होती है। या बड़े बूढ़े को दिखाया गया, उनकी हमेशा हम इज्जत करते हैं, या माता या पिता का बच्चों से प्यार, उसके हिसाब से कोई चीज बेच दी गई उनको लाके, तो आपको वो दिल में छुएगा, तो आप खरीदने की कोशिश करेंगे। तो ये काम होता है। अब ब्रांड के मूल्य और सामाजिक मूल्य, तो आज जो विज्ञापन है हमारे सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के बहुत प्रमुख अंग बन गए हैं। जब हम विज्ञापन देखते हैं, चर्चा करते हैं, तो लोगों का लोगों का आकलन उनके द्वारा प्रयोग में लाए जा रहे ब्रांड उत्पादों के आधार पर हम करते हैं। ये जानने के बाद भी कि विज्ञापन हमारे जीवन को प्रभावित करने के महत्वपूर्ण साधन है, यह आवश्यक है कि हम ये भी समझें कि यह किस तरह काम करते हैं। फिर से हम यहाँ पहुंचते हैं दोनों की तरफ, यहाँ तो जिससे हम लोग ने शुरुआत की थी, तो हमें पता चलेगा कि दोनों विज्ञापन किस तरह काम करते हैं। जो ब्रांड वाली दालों की कीमत उन दालों से कहीं अधिक होती है जो खुली मिलती है, क्योंकि ब्रांड वाली जो दाल है उनको पैक किया जाता है, विज्ञापन का मूल्य भी इसमें शामिल होता है। इससे बहुत से लोग उन्हें नहीं खरीद पाते। जो लोग टॉप टेस्ट दाल नहीं खरीद पाते, विज्ञान विज्ञापन की वजह से ये सोचना शुरू कर देते हैं कि शायद जब अतिथि आए तो उनका सत्कार हम अच्छी तरीके से नहीं कर रहे हैं। धीरे धीरे लोग ये विश्वास करने लगेंगे कि ब्रांड वाली दालें ही अच्छी होती है और खुली बिकने वाली जो दाल है वो उसकी अपेक्षा दाल खरीदना वो वो पसंद करेंगे जो पैकेट में बंद होकर आती है। तो वास्तव में दोनों दालों में जो खुली मिलती है और जो पैकेट में मिलती है वो उसमें ज्यादा अंतर नहीं। विज्ञापन के कारण हम अंतर की अपने आप कल्पना करने लगते हैं। जहां तक सोप की बात है या साबुन की बात है, इसके विज्ञापन में आप व्यक्तिगत भावनाएं देखिए, माता और बच्चे का प्यार, इससे बड़ा तो कुछ नहीं होता है ना। अगर माँ बच्चे का देखभाल करती है और उसको ये चीज विज्ञापन दिखेगा तो उसको ये महंगा साबुन साबुन खरीदना पड़ेगा। विज्ञापन ने बच्चे के प्रति माँ की चिंता को इस्तेमाल किया। वो माँ को बताता है कि इस खास ब्रांड के साबुन का इस्तेमाल करके उसका प्रेम और उसकी चिंता सबसे अच्छी तरीके से प्रदर्शित हो सकती है। तो इस कारण माताएं ये जब महसूस करने लगती है कि साबुन का प्रयोग करना एक संकेत है कि वो बच्चों से अधिक प्यार करती है। तो इस प्रकार के विज्ञापन अपने महंगे साबुन को बेचने के लिए माँ के अपने बच्चे के प्रति प्रेम, जो उसका एक जिसे कहेंगे कि अनसेल्फिश लव है, उसका इस्तेमाल करती है। और जो उस माताएं ये खरीद नहीं पाती है वो महसूस करने लगती है कि हम अच्छी तरीके से अपने बच्चे की देखभाल नहीं कर पा रहे।
तो ये जो विज्ञापन है वह अधिकतर हमारी व्यक्तिगत भावनाओं के केंद्र, मतलब जो हमारा इमोशंस है उसके साथ वो कहीं जोड़ने की कोशिश करते हैं। और अपना इन, इसके कारण जो ज़्यादा मार्मिक होता है, जो ज़्यादा ऐसी चीज़ आती है कि भाई हमको दिल पे लगे, वो हम वो ज़्यादा खरीदते हैं। जैसे अगर कोई एक, अब आप देख लीजिए कि कोई आया और उन्होंने कहा देश का नमक। अब कोई देश का नमक बताएगा तो अब देश के नाम पे बेचा जा रहा है तो ले लेंगे। किसी ने कहा कि आ, हम ये साबुन बेच रहे हैं लेकिन ये, या फिर फिनाइल बेच रहे हैं, ये केवल गौमूत्र से बना हुआ है या केवल ऐसी चीज बना हुआ है, तो क्योंकि हम गाय को माता मानते हैं तो हम वो चीज लेंगे, है ना। तो हमने देखा कि जो क्रिकेट खिलाड़ी है या जो उस समय के चलते हुए लोकप्रिय नेता है, वो बेचने का प्रयत्न करते हैं विज्ञापन के द्वारा। अब हम उत्सुक हो जाते हैं क्योंकि हम उन्हें रियल लाइफ हीरो मानते हैं। जो हीरो पर्दे पे दिखता है या क्रिकेट मैच में अगर हम आप, आपके सामने सचिन तेंदुलकर आ गए या महेंद्र सिंह धोनी आ गए तो आप क्या करेंगे? खरीदने के लिए बाध्य हो जाते हैं। तो हम देखेंगे कि जो विज्ञापन है हमें अधिकांशतः धनाढ्य लोगों की जीवन शैली के चित्र दिखाते हैं कि जो अमीर लोग हैं, वास्तविकता बहुत कम दिखाई जाती है। अब देखिए कि विज्ञापन हमारे जीवन में, जैसे मैंने कहा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन विज्ञापनों के आधार पर न केवल हम उत्पाद खरीदते हैं, वरना इसके अलावा हम ब्रांड उत्पादों का प्रयोग करने से हम अपने और अपने मित्रों तथा परिवार के बारे में एक अलग तरह से सोचने लगते हैं कि यार इसने क्या पहना हुआ है, अरे ये क्या सामान यूज कर रहा है। इसीलिए विज्ञापनों द्वारा बेचे जाने वाले उत्पादों को खरीदने से पहले ये जानना जरूरी है कि विज्ञापन क्या काम करते हैं, कैसे काम करते हैं। और हम तार्किक ढंग से सोचें, विशेष छवियों को ही क्यों हम विज्ञापनों में देखते हैं। अमिताभ बच्चन कम से कम 100 ऐड कर रहे हैं, शाहरुख खान कम से कम 50 ऐड कर रहे हैं, महेंद्र धोनी और विराट कोहली कम से कम 30-40 ऐड कर रहे हैं। तो ये किन व्यक्तिगत भावनाओं को उभारते हैं, क्या प्रभाव पड़ता है और हम कैसे इस्तेमाल करते हैं, हमारी, हमारे इमोशन और हमारे दिल के साथ, दिमाग के साथ किस तरीके से ये हम अट्रैक्ट करते हैं। तो आज एक प्रमुख टीवी चैनल पर प्राइम टाइम में 30 सेकंड का विज्ञापन देखने का शुल्क जो है बहुत ज्यादा है। एक प्रमुख अखबार में चौथाई पेज का आकार में अगर रंगीन विज्ञापन दे तो वो भी बहुत लाखों में जाता है। मैं एक आपको एक चित्र दिखाना चाहता हूं कि स्कूल के बच्चों द्वारा बनाया गया ये कोलाज है, मशहूर लोगों को विभिन्न उत्पादों का प्रचार करते दिखाया जा रहा है। ये सारे के सारे नोन लोग हैं, ये सारे के सारे जो है ये मॉडल्स हैं, हीरो हैं या फिर क्रिकेटर्स हैं। तो हाल ही में मीडिया में एक रिपोर्ट थी कि एक शीर्षस्थ खिलाड़ी ने 180 करोड़ रुपए में 3 वर्ष के लिए कई विज्ञापन करने का अनुबंध किया है। एक लोकप्रिय मॉडल एक विज्ञापन के लिए 5 लाख रुपए या उससे अधिक ले सकती है। मेरे वैसे आज का रेट तो काफी बढ़ गया, मेरे ख्याल से 10 लाख से ऊपर लेती होंगी या लेते होंगे।
क्योंकि वह फ़ेमस है, लोग उनको जानना चाहते हैं, लोग उनके बारे में उनको देख के आकर्षित होते हैं। तो विज्ञापन बनाया कैसे जाता है? लोगों को किसी विशेष ब्रांड की चीजें खरीदने या खरीदवाने में विज्ञापन का महत्वपूर्ण हाथ है। यह आसान नहीं होता, इस पर बहुत सारी किताबें लिखी जा चुकी हैं। विज्ञापन का उद्देश्य होता है लोगों से एक विशेष ब्रांड की चीजें खरीदवाना। इसका मतलब यह हुआ कि विज्ञापन देखने के बाद हमें उस ब्रांड की वस्तु खरीदने की चाहत हो। तो अब ये देखते हैं कि कैसे विज्ञापन बनाने वाले निर्णय कैसे लगते हैं कि उत्पाद को बेचने के लिए किन चित्रों, चिन्ह विवरणों और व्यक्तिगत भावनाओं का इस्तेमाल किया जाए या उनको एक्सप्लॉइट किया जाए। देखिए, ये प्यार भरा साबुन है, ये एक बहुत प्रमुख कंपनी, विज्ञापन कंपनी है, उसके कार्यालय में बातचीत हो रही है। तो जैसा कि आप जानते हैं, सभी महानगरों और बड़े शहरों में हमारी कंपनी की काफी अच्छी पहचान है। अब हम अपना नया ताजगी वाला साबुन बाजार में लाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये बहुत ही खास साबुन के रूप में सामने आए और आने के छह महीने के अंदर अधिकांश ग्राहकों पर कब्जा कर ले। तो इस बातचीत में ये साहब कहते हैं कि हमें विज्ञापनों का एक ऐसा अभियान चलाना है जिससे ग्राहकों में एक चस्का पैदा हो जाए। ये पहले से मौजूद जितने भी ब्रांड है उसके आदी हो चुके हैं। तो ये साहब कहते हैं, एक विज्ञापन कंपनी के रूप में हमारा पहला काम ये पहचानना है कि आपका ग्राहक किस तरह का व्यक्ति है, यानी इतनी ऊंची क्वालिटी के साबुन का इस्तेमाल करने वाले वे खास लोग कौन हैं। और ये जानने के लिए हम बाजार का एक सर्वे करेंगे, फिर हम एक ऐसे विज्ञापन की कल्पना करेंगे जो हमारे निशाने पर सही बैठेगा और हमारे जो लक्षित ग्रह है, ग्राहक है, यानी कि जो टारगेट कंज्यूमर है, उनको वो लुभा सके। तो ये साहब कहते हैं बहुत बढ़िया, कृपया बाजार का अध्ययन करने वाले सबसे योग्य विशेषज्ञों को इस काम पर लगाइए। ये आपस में डिस्कशन चल रहा है। तो दो सप्ताह के बाद क्या होता है कि बाजार के सर्वेक्षण के बाद ये सामने आई है कि 21 से 40 वर्ष की जो युवा माताएं हैं और बच्चों के लिए इस्तेमाल किए जा रहे जो साबुन के बारे में काफी जिक्र करती हैं और वे एक बेहतर साबुन के लिए ज्यादा कीमत चुकाने को तैयार है। तो हमें अपने साबुन को ऐसी ब्रांड पहचान बनानी चाहिए जो उन्हें आकर्षित करे। हाँ, बहुत अच्छा विचार है। अब विज्ञापन कंपनी की जो रचनात्मक टीम है वो विचार करने लगती है कि बाजार में जितने भी बच्चों के साबुन है वे प्राकृतिक गुण जैसी बातों पर जोर देते हैं, हमें कोई नया पक्ष उभारना चाहिए। तो अगर हम अपने साबुन को माँ की ममत्व भरी देखभाल से जोड़ दें तो कैसा रहेगा? हमें संदेश देना चाहिए कि साबुन का इस्तेमाल किए बिना आप अपने बच्चे के प्रति अपना प्यार पूरी तरह व्यक्त नहीं कर सकते। तो ये कहते हैं कि इस संदेश के साथ अच्छा लगने वाला एक नया ब्रांड नाम भी हमें सोचना होगा। तो केयर साबुन नाम कैसा लगेगा? जबरदस्त, ये हुई ना बात, बहुत अच्छा नाम है। अब विज्ञापन कंपनी अपने काम को साबुन निर्माता के समक्ष रखती है।
तो हमारे अभियान की अवधारणा ये होगी कि केयर साबुन अपना प्यार रोज तरोताज़ा करिए। हमारे ब्रांड की जो रणनीति है उसको मजबूत करने के लिए हम इन चित्रों को भी माताओं और बच्चों को ही जगह देंगे, यानी कि उन चित्रों में भी। तो ये कहते हैं साहब मुझे ये अवधारणा बड़ी पसंद आई। अब विज्ञापन और उन उसके चित्रों का परीक्षण लक्षित दर्शकों के बीच किया जाता है। तो यहाँ पर बात शुरू होती है कि हाँ, मुझे लगता है इससे प्यार और दुलार को एक अलग तरह से जाहिर करने का मौका मिलता है, मैं इस ब्रांड को आजमा कर देखना चाहूंगी, शुक्रिया मैडम। तो अब यहाँ पर चीजें शुरू शुरू होती है। अब साबुन बेचने की जो रणनीति है जब कारगर लगने लगती है तो विज्ञापन अभियान के अंतिम चरण में पहुंच जाता है और बाजार में साबुन के आने के साथ साथ उसके विज्ञापन विभिन्न संचार माध्यमों से जारी कर दिए जाते हैं, जैसे कि टीवी हो गया, न्यूज़पेपर हो गया, होर्डिंग्स हो गई। अब ये जो हमने देखा कि किस तरीके से विज्ञापन आगे बढ़ता है, बनाया जाता है, तो विज्ञापन और लोकतंत्र में क्या रिलेशन है डेमोक्रेसी में। तो एक लोकतंत्री समाज में विज्ञापन अनेक प्रकार से समानता संबंधी विषयों से जुड़ जाते हैं। तो किसी भी प्रकार के विज्ञापन में बहुत पैसा लगता है। प्रायः एक ब्रांड के विज्ञापन में करोड़ों रुपए खर्च हो जाते हैं। विज्ञापन बनाना और उसे मीडिया में दिखाना महंगा है, क्योंकि बाजार में बहुत सारे विज्ञापन है, इसलिए कंपनी को अपने विज्ञापन बार बार दिखाने पड़ता है ताकि वो दिमाग में बैठे रहे लोगों के। तो इसका सामान्य अर्थ यही है कि केवल बड़ी बड़ी कंपनियां ही विज्ञापन दे सकती हैं। यदि आपका व्यापार छोटा है तो आपके पास इतना पैसा नहीं होगा कि अपने उत्पाद का टीवी या राष्ट्रीय स्तर के जो समाचार पत्र है, पत्रिकाएं हैं, उसमें इनका विज्ञापन दे सके। इससे लोगों द्वारा घर पर बनाकर बेची जाने वाले जो पापड़ हैं, अचार हैं, मिठाइयाँ हैं और जैम, ये फैशनेबल नहीं समझे जाते। मैं इसका एग्जाम्पल दूंगा, लेकिन उससे पहले जरा एक सामाजिक विज्ञापन देखिए। ये सरकार की जो निजी संस्थाएं हैं ऐसे विज्ञापन भी बनाती हैं जिनसे समाज के किसी बड़े देश का, सॉरी, संदेश का प्रसारण हो सके। ये सामाजिक विज्ञापन कहलाते हैं। अब ये देखिए, ये दो सामाजिक विज्ञापन है, एक freedom is our birth right to, और यहाँ पर अगर रेल आ रही है तो आप अपनी गाड़ी या कोई भी जो भी आपका व्हीकल है उसको यहाँ मत लाइए, थोड़ा सा समय बचाने के लिए अपने को मौत के मुंह में ना धकेलें। तो ये भी बहुत ज़रूरी है। ये विकलांग बच्चों के शैक्षणिक अधिकारों से संबंधित एक सामाजिक विज्ञान है, सामाजिक विज्ञापन है, और यहाँ पर असुरक्षित रेलवे क्रॉसिंग को पार करने से संबंधित एक सामाजिक विज्ञापन है। तो इस तरीके से सामाजिक विज्ञापन होते हैं। अब हम बात कर रहे थे कि ये जो घर में बनाए जाते हैं वो फैशनेबल नहीं समझे जाते, जैसे कि जो ब्रांडेड उत्पाद को समझा जाता है।
अब जो साप्ताहिक बाजार है या आसपास की दुकानें, वहाँ लोगों को बेचना पड़ता है और विज्ञापन हमारे हमको ये भी विश्वास दिला दिलाने लगते हैं कि पैकेट में बंद जो ब्रांड नाम वाली चीज़ है वो वाकई में बेहतर है। हम ये जानना भूल जाते हैं कि उत्पाद की गुणवत्ता उसकी पैकिंग से कोई मतलब नहीं है। लोगों के पैकिंग युक्त उत्पादों की ओर आकर्षित होने से बहुत से जो छोटे छोटे व्यवसायी हैं वो नकारात्मक रूप से प्रभावित होते हैं और अपनी जीविका छोड़ने पर विवश हो जाते हैं, जैसे कि ये साहब हैं। अभी ये कितना कमा पाएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली इनकी चीज़ें या फिर ये समझिए कि जो जो मैन्युफैक्चरर है वो ये बेचने के लिए आए हैं कुछ, अब वो आसपास ही बेच सकते हैं। तो लोकतंत्र में जहाँ सब लोग बराबर हैं, जहाँ सभी को सम्मानीय जीवन जीने योग्य अवसर मिलने चाहिए, वह विज्ञापन गरीबों के सम्मान में एक प्रकार की कमी जरूर लाते हैं और उनके चेहरे विज्ञापन में नहीं दिखाए जाते हैं, इसलिए हम उनके जीवन को महत्व नहीं देते। तो विज्ञापन, ये देखिए, विज्ञापन हमें यकीन दिलाते हैं जो चीज़ें पैक होकर आती है वो बिना पैक हुई चीज़ों से ज़्यादा अच्छी होती है, ये इसका एक चित्रण है। तो विज्ञापन लोगों की जो निजी भावनाएं हैं उसको उसको छेड़ता है, उसको पुकारता है। इसलिए कई बार जब लोग ये विज्ञप्ति या विज्ञापित वस्तु नहीं खरीद पाते हैं तब उन्हें बुरा लगता है, उन्हें महसूस होता है कि वे अपने प्रिय लोगों का वैसा ख्याल नहीं कर पा रहे हैं, ध्यान नहीं रख पा रहे हैं या असमर्थ है, जैसा विज्ञापन में दिख रहा है। यहाँ पर एक रस निकालने वाले अपने ग्राहक गंवाने लगे हैं, क्योंकि विज्ञापनों के प्रभाव से जो ब्रांडेड पेय पदार्थ है उसको ही लोग खरीदना चाहते हैं। तो विज्ञापन धनी और प्रसिद्ध लोगों पर हमारा ध्यान केंद्रित करके हमें गरीबी, भेदभाव और आत्मसम्मान आदि बातों के बारे में सोचने से दूर कर देते हैं, जिसका सामना किए बिना लोकतंत्र यानी कि डेमोक्रेसी में समानता स्थापित नहीं हो, हो सकती। तो उत्पादों को बेचने के अतिरिक्त विज्ञापन हमें यह भी बताते हैं कि हमें कैसा जीवन जीना चाहिए, हमारी क्या महत्वाकांक्षाएं होने चाहिए, हमारे क्या ड्रीम्स होने चाहिए, प्रेम की अभिव्यक्ति कैसे करें, चुस्त, सफल और सुंदर होने का क्या मतलब है। तो लोकतंत्रीय समाज का नागरिक होने के नाते हमें अपने जीवन पर विज्ञापनों से पड़ने वाले जो सशक्त प्रभाव है उसके बारे में थोड़ा सा सजग रहना है, जुडिशियस रहना है। विज्ञापन क्या करते हैं इसके बारे में तर्कों के साथ सोचने के बाद हम यह निर्णय ले सकेंगे कि हमें कौन सी चीज़ खरीदनी है, कौन सी नहीं। तो यहाँ पर कुछ शब्द आए हैं जैसे उत्पाद, प्रोडक्ट। तो इसका तात्पर्य यह है किसी चीज़ या सेवा से है जिसे बाजार में बेचने के लिए बनाया गया है। उपभोक्ता का मतलब मतलब होता है, उपभोक्ता होते हैं कंज्यूमर। तो इससे मतलब ये होता है कि ऐसे व्यक्ति जिनके लिए उत्पाद बनाया गया है और जो उत्पाद को खरीदने और उनका उपयोग करने के लिए धन देते हैं। ब्रांड के बारे में बात करें तो इनका आशय उत्पाद के विशेष नाम या पहचान से है। इस पहचान का निर्माण विज्ञापन प्रक्रिया द्वारा होता है। प्रभावित करना, इन्फ्लुएंस करना, इसका मतलब है किसी के विश्वास या कार्य करने की प्रक्रिया को बदलने की शक्ति।
जीवन शैली की बात करें तो इस शब्द का तात्पर्य यहाँ इस संदर्भ में यह है कि लोगों के जीवन को अपने द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाले उत्पादों से जोड़कर देखने से है इस परिप्रेक्ष्य में। जैसे उनके पास क्या क्या उत्पाद है, उनके द्वारा पहने जाने वाले कपड़े क्या हैं, वे स्थान जहां वो भोजन करते हैं, आदि इत्यादि।